अनुपमा सीरियल में मालविका का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री अनेरी वजाने को तो आप अच्छे से जानते होंगे जिन्होंने अब तक कई सारे बहतरीन सीरियल्स में काम किया है और टीव इंडेस्ट्री को कई सारे हिट सीरियल्स दिये है जिनके बारे में जादतर दर्शक, जादतर बाते जानते हैं लेकिन दोस्तों आप सब इनके बारे में इतना कुछ जाने के बाद भी सब कुछ नहीं जानते होंगे इसलिए आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको अनेरी वजानी की रियालिटी से रूबरू कराने वाले हैं अगर आप भी इनकी रियालिटी से रूबरू होना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक बने रहें मगर उससे पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक करना ना भूले अनुपमा सीरियल में मालविका का किरदार निभाने वाली अभिनेतरी अनेरी वजानी का जन्म 26 मार्च 1994 को मुंबई में हुआ था इसके चलते इन्होनी अपनी सारी पढ़ाई यहीं के कॉलेज से पूरी की थी बात कर इनकी फैमली के बारे में तो आपको बता दे इनकी पिता देवेश अवजानी पेशे से एक बिजनसमैन है जिनकी इंटरनेट पर जादा फोटोस उपलब्द नहीं है वहीं इनकी मम्मी का नाम उर्मिलावजानी है जो पेशे से एक हाउस वाइफ है साथ ही आपको बता दे इनकी एक छोटी सी पेहन है जिनका नाम प्रियावजानी है जिनसे यह बहुत प्यार करती है फैमिली के बाद बात करें इनकी आक्टिंग करियर के बारे में तो आपको बता दे इन्होंने अपने आक्टिंग करियर के शुरुआत साल 2012 में आए सीरियल काली एक पुनर अवतार से की थी जिसमें इन्होंने पाखी काकरदार निभाया था जिसे दशकों ने भी काफे ज़ादा पसंद किया था इसलिए तो आज सीरियल के बाद इन्हें कई सारे सीरियल्स आफर हुए जिनमें क्रेजे स्टूपिड इशक निशा और उसके कजिन ये है आशकी और बेहर जैसे सीरियल्स शामिल है जिनके जरियन होने टीव इंडेस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान बनाई है और अब ये अनुपमा सीरियल में नजरा रही है अबंत में बात करते हैं अनिरी वजाने की पर्सनल लाइफ के बारे में और उनके ब्रेक अप के बारे में तो आपको बता दें कि ये मैं तेरा हीरो से फेमस हुई अभिनेता प्यांशू जोरा के साथ रिलेशन्शिप में थी जिनसे ये बहुत प्यार करती थी और वो भी नहीं काफी मानते थे मगर इन दोनों के बीच में ही किसी पर्सनल इशू को लेकर काफी मदबेध हो गया था जिसके बाद इनके रिलेशन्शिप पे दरार आ गई और इनका ये रिलेशन्शिप ज़्यादा टिक नहीं पाया फिर इन दोनों का प्रेक अप हो गया जिसके बाद से अनेरी वजानी अपनी सिंगल लाइफ को ही एंजॉई कर रही है तो दोस्तों आपको अभी नेतरी अनेरी वजानी के रियालेटी से रूबर होकर कैसा लगा आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रू बताए साथ ही ऐसी ही खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले